Hello friends, welcome है आपका हमारे इस technical Mahtab YouTube channel में और मैं हूं आपका दोस्त mahtab alam। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रिसेंटली मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जो कि mitron app के बारे में था और सभी लोगों को लगता है कि ये ऐप इंडियन है, बट आपको बता दें कि ये ऐप इंडियन नहीं है बल्कि पाकिस्तानी है, बट इस ऐप को इंडिया से मैनेज किया जा रहा है। अब आप कहेंगे कि क्या कंफ्यूज कर रहे हैं आप, कंफ्यूज ना हो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आपका कंफ्यूजन दूर होगा कि इस एप्लीकेशन को यूज करना चाहिए या नहीं। दोस्तों, ये सच है कि mitron app को इंडियन ऐप कहकर पॉपुलर करवाया गया है और कई लोगों ने तो ये सोच के इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है कि नरेंद्र मोदी की ये शब्दावली है। जितने भी न्यूज़ पब्लिकेशन है वो सारे लोग चारों तरफ ये अफवाह फैला दी है कि ये ऐप इंडियन है और इसी चक्कर में मैंने भी वीडियो बना दिया। लेकिन जब और ज़्यादा रिसर्च किया तब जाके पता चला कि ये ऐप इंडियन नहीं है, इस ऐप को इंडिया में बनाया ही नहीं गया है, सिर्फ र्यूमर्स फैलाए जा रहे हैं। और शायद आपको पता होगा कि व्हाट्सएप पे एक मैसेज बहुत ही तेजी से फॉरवर्ड किए जा रहे थे। उस मैसेज में लिखा था कि टिकटॉक एक चाइनीज ऐप है, उसे अनइंस्टॉल कर देना चाहिए और mitron app को इंस्टॉल करना चाहिए क्योंकि ये इंडियन ऐप है। और ये मैसेज इतना ज़्यादा वायरल हुआ कि लोगों ने टिकटॉक की रेटिंग 1.2 तक घटा दी और mitron app को इंस्टॉल करने लगे, जिससे mitron app का बहुत फायदा भी हुआ। अगर आप प्ले स्टोर पे जाके चेक करेंगे तो आप पाएंगे कि इस ऐप की 5 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं। और अगर हम कंपैरिजन की बात करें तो टिकटॉक के जैसा ही एप्लीकेशन है, उसका इंटरफेस वगैरह हर एक चीज सेम है। आपको बता दें कि हाल ही में एक न्यूज सामने आई है, न्यूज 18 के मुताबिक ये ऐप इंडियन नहीं है और ये 100% सच है। इस ऐप को पाकिस्तान में बनाया गया है, लेकिन इस ऐप को इंडिया से मैनेज किया जा रहा है। अब जरा गौर से समझें, जब कोई ऐप को डेवलप किया जाता है तो आप उस ऐप के सोर्स कोड को खरीद सकते हैं। कोड कैनयोन की एक वेबसाइट है जिसपे आप कुछ पैसे देकर ऐप के सोर्स कोड को खरीद सकते हैं। फिलहाल 38 डॉलर में आप खरीद सकते हैं और उस ऐप का नाम है टिक टिक। टिक टिक ऐप को किसी पाकिस्तानी ने डेवलप किया है। इनवेटो मार्केट कोड कैनयोन की वेबसाइट पर पहले ये एप्लीकेशन का सोर्स कोड 34 डॉलर में मिलते थे। इस ऐप का जो एक्चुअल डेवलपर है, जो उसकी कंपनी है, उसका नाम है क्यूबक्सस और इसके सीईओ इरफान सैक है, जो कि एक पाकिस्तानी है। उनका काम ही यही है कि जो भी पॉपुलर एप्लीकेशन होते हैं उसका क्लोन बनाना, एप्लीकेशन के सोर्स कोड को सेल करना। mitro क्या है? mitro एक पाकिस्तानी ऐप है और इसे इंडिया से मैनेज किया जा रहा है। उस एप्लीकेशन के सोर्स कोड को खरीद कर, कस्टमाइज करके, कुछ चेंजेस करके ब्रांडिंग कर दिया है और उसका नाम रख दिया है mitro. लेकिन अब सवाल ये उठता है कि इतनी सारी जानकारी आई कहां से? तो मैं आपको बता दूं कि टाइम्स ऑफ इंडिया जो है उनका एक चैनल है गैजेट्स now करके, उन्होंने इरफान शेख से बातें की तो उन्होंने बताया कि ये मेरा मुख्य बिजनेस है एप्लीकेशन के सोर्स कोड को सेल करना। आप चाहे तो कोड कैनयोन की वेबसाइट पर जाकर इनके जो डेवलपर है क्यूबक्सस, इनके प्रोफाइल पर जाएंगे तो आप पाएंगे कि इन्होंने साफ साफ ये चीज मेंशन किया हुआ है कि हमारे क्लाइंट थे जो कि टिक टिक ऐप की सोर्स कोड को खरीदा है।
समझिए वो अपना प्रचार कर रहे हैं। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि इस ऐप को यूज करना चाहिए या नहीं। अगर मैं पर्सनल ओपिनियन की बात करूं तो इस ऐप में काफी बग है, इस ऐप को काफी इंप्रूवमेंट की जरूरत है। तो मेरे ख्याल से इस ऐप को फिलहाल यूज नहीं करना चाहिए। आपके क्या ख्याल है दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मुझे आपके कमेंट जानने का इंतज़ार रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, फैमिली, जो भी जान पहचान के लोग हैं उन्हें ये शेयर ज़रूर करें। अगर आप ऐसे ही वीडियो चाहते हैं तो हमारे इस technical mahtab YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। उससे होगा ये कि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा, फिर आप उस वीडियो को देख पाएंगे। तो मैं मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।